राजधानी दिल्ली में जिस तरह से आम आदमी पार्टी लीडर्स के घरों पर और ऑफिसेज में जिस तरह से रेड हुई, बातचीत करेंगे BJP की लीडर और एडवोकेट बांसुरी स्वराज से। जिस तरह से ED raid कर रही है तो आम आदमी पार्टी की लीडर आतिशी ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और साफ तौर पर ED को ही ठहरा दिया कि वो तो कोर्ट में जो भी डॉक्यूमेंट जमा कर रहे हैं, खासकर वीडियो, उसके ऑडियो डिलीट किए जा रहे हैं। तो ED ने ये कहा है इस पर वो लीगल एक्शन लेंगे उनके खिलाफ।
देखिए, ऐसा है, इसमें दो पहलू हैं। पहले तो ED केवल अपना काम कर रही है। आज सुबह जो रेड हुई आम आदमी पार्टी के लोगों पर, वो जल बोर्ड के स्कैम के कारण हुई। आम आदमी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो सर से लेके पांव तक भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। जल बोर्ड पे भी उन पर करोड़ों के भ्रष्टाचार करने के बहुत संगीन आरोप है। आरोप ये है कि आम आदमी पार्टी के लीडर्स ने अपनी चुनी हुई ऐसी फर्म्स जो कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बैठती नहीं थी, उनको एक अवैध तरीके से फर्जी कागजों के बेसिस पर इलीगल तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और टेंडर्स दिए हैं 38 करोड़ रुपए के। ये बहुत संगीन आरोप है और इनकी जांच आवश्यक है। तो ED जाहिर सी बात है कि रेड करेगी, क्योंकि रेड भी जांच का एक हिस्सा होती है। तो भारतीय जनता पार्टी इस जांच का स्वागत करती है क्योंकि ये पब्लिक का पैसा है और इन घोटालों की जांच होनी जरूरी है ताकि दूध का दूध और पानी का पानी।
लेकिन आतिशी ने कहा है कि यह एक तरह से डराने की और चुप कराने की कोशिश है BJP की ED के जरिए।
जी बिल्कुल नहीं, ED एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है जो केवल अपना काम करती है और आम आदमी पार्टी के वकीलों ने राजनैतिकरण ED का इस पे बहुत लंबी बहस करी थी और 20 अक्टूबर 2023 का दिल्ली हाई कोर्ट का एक ऑर्डर है जहां पर ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट ने भी ये कहा है कि ऐसे कोई सबूत नहीं हैं जो आम आदमी पार्टी ने उनके समक्ष रखे हैं ये कहने के लिए कि ED का राजनैतिकरण हो रहा है। जहां तक बात आती है आतिशी जी की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो मैं कहूंगी कि उन्होंने बहुत बड़े-बड़े दावे करे हैं ED के खिलाफ। कल उन्होंने एप्लीकेशन भी फाइल करी है। वो तो देखिए कोर्ट पर निर्भर है कि उस पर क्या टिप्पणी या क्या रवैया कोर्ट लेती है, लेकिन इतना ज़रूर कहूंगी कि आप मीडिया में आकर इतने बड़े-बड़े दावे करते हैं, लेकिन जब जांच की बात आती है तो जांच से भागते हैं। और मैं ये भी बोलना चाहूंगी कि अभी तक इस देश की विभिन्न कचहरियां, चाहे ट्रायल कोर्ट हो, चाहे हाई कोर्ट हो, चाहे सर्वोच्च न्यायालय हो, उन्होंने भी जब जब, चाहे मनीष सिसोदिया जी की बेल सात बार रिजेक्ट करी या संजय सिंह जी की बेल रिजेक्ट करी, इन सब ऑर्डर्स में आप कोई भी ऑर्डर खोल के देख लीजिए तो इस देश की विभिन्न कचहरियों ने ये पाया है कि प्राइमा फेसी एविडेंस ED ने आम आदमी पार्टी के लीडर्स के खिलाफ एस्टैब्लिश कर दी है।
बिल्कुल, और साफ तौर पर अभी एक और मसला पेंडिंग ही है जिसमें क्राइम ब्रांच ने बाकायदा नोटिस दिया हुआ है और ये कहा है कि BJP विधायकों को खरीदने के संबंध में अगर सबूत हैं तो वो जरूर पेश किए जाने चाहिए।